हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका विषय विज्ञान लेके आए जो कक्षा 7वीं के लिए। और इस एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका को मध्य प्रदेश राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा वर्ष 2023-24 के लिए बनाया गया है। और आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको अध्याय 10 बताएंगे। अध्याय 10 में क्या है, विद्युत धारा और इसके प्रभाव। और बच्चों, आपको एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका से ही तैयारी करना है, क्योंकि आपकी जो परीक्षा होने वाली है उन परीक्षाओं में एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका से ही पूछा जाएगा। इसलिए आपको अत्यधिक तैयारी किससे करना है, एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका से। चलिए, अध्याय 10 विद्युत धारा और इसके प्रभाव। क्या दिया है, पाठ की पूरी तैयारी। निम्नलिखित शब्दों का उपयोग कर उचित बॉक्स में लिखो। देखिए यहाँ पे शब्द दिए, चाबी, रबड़, स्केल, कांच की छड़, लकड़ी की स्केल, पानी। इनको क्या करना है, निम्नलिखित शब्दों का उपयोग कर उचित बॉक्स में लिखना है। तो ये बॉक्स जो दिए इनमें लिखना है। देखिए विद्युत रोधी क्या होती है, रबड़ होती है। विद्युत चालक चाबी, विद्युत रोधी लकड़ी की स्केल, विद्युत चालक पानी, विद्युत रोधी क्या हो गया, कांच की घड़ी, और विद्युत चालक क्या हो गया, स्केल, जो लोहे का होगा वो स्केल, वह स्केल आएगा। तो इस प्रकार से आपको जो शब्द दिए थे उनका उपयोग कर हमने उचित बॉक्स में आपको बता दिए। इसके बाद आगे क्या दिया देखते हैं। अपने साथी से चर्चा करो एवं वाक्य में लिखो, वस्तु को निम्न सारणियों में उचित स्थान पर लिखो। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या दिया है। देखिए, अपने साथी से चर्चा करो और एवं वाक्य में लिखो, वस्तु को निम्न सारणियों में उचित स्थान पर लिखो। जिन पदार्थों से होकर विद्युत धारा प्रभावित हो सकती है वे विद्युत के चालक हैं, जैसे चाबी, पानी, स्केल, लोहे वाला। और जिन पदार्थों से होकर विद्युत धारा प्रभावित नहीं हो सकती वे हैं, क्या हैं, विद्युत रोधक होते हैं, जैसे रबड़, कांच की घड़ी और लकड़ी की स्केल। ये क्या हो गई, विद्युत रोधक। और ये क्या हो गई, विद्युत चालक हो गई। इनमें फिर क्या दिया है, इसमें अतिरिक्त आपके दैनिक जीवन, इसमें इसके अतिरिक्त आपके दैनिक जीवन के आधार पर भी आप विद्युत चालक या विद्युत रोधी पदार्थों को यहाँ पर लिखें। जैसे विद्युत चालक क्या हो गया, चाबी, पानी, स्केल, लोहा। और विद्युत रोधक क्या हो गया, रबड़, कांच की घड़ी और लकड़ी की स्केल। इस प्रकार से ये आपका कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट आगे चलते हैं। आगे क्या दिया है आपको, रिक्त स्थानों की पूर्ति दिए गए विकल्पों में से चुनकर लिखिए। देखिए यहाँ पे कुछ विकल्प दिए गए हैं, इन विकल्पों को चुनकर आपको रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। जैसे पहला खालिस्तान क्या दिया है, एक सुरक्षा युक्ति खालिस्तान है, तो आपका आंसर में आ जाएगा फ्यूज। फ्यूज क्या है, एक सुरक्षा युक्ति है। फिर दूसरा नंबर, विद्युत की सुचालक धातुएं खालिस्तान एवं खालिस्तान हैं, तो आपके उत्तर में आ जाएगा विद्युत की सुचालक धातुएं तांबा एवं एल्यूमिनियम हैं। नेक्स्ट, विद्युत सेल में खालिस्तान एवं खालिस्तान दो टर्मिनल होते हैं, तो आप उत्तर बता देंगे विद्युत सेल में धन एवं ऋण दो टर्मिनल होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, विद्युत की बचत के लिए खालिस्तान बल्ब का उपयोग करना चाहिए, तो आपका उत्तर हो जाएगा विद्युत की बचत के लिए एलईडी बल्ब का उपयोग करना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट है, विद्युत हीटर एवं स्थिर विद्युत धारा के खालिस्तान का उदाहरण है, विद्युत हीटर एवं स्थिर विद्युत धारा के खालिस्तान का उदाहरण है। तो आपका उत्तर आ जाएगा तापी प्रभाव। तो इस प्रकार से आपके पहले खालिस्तान में क्या आ जाएगा फ्यूज, दूसरे में तांबा एल्यूमिनियम, तीसरे में धन एवं ऋण, चौथे में एलईडी और पांचवें में तापी प्रभाव। ये आपके रिक्त स्थान कंप्लीट हुए। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आते हैं आपके निम्नलिखित विकल्पों में सही विकल्प चुनकर लिखो। आपको सही विकल्प चुनकर लिखना है। चार ऑप्शन दिए, चार ऑप्शन में से आपका जो सही आंसर है वह आपको लिखना है। देखिए प्रश्न नंबर एक क्या कह रहा है, विद्युत बैटरी बनाने के लिए कितने सेलों की आवश्यकता होती है। यहाँ चार ऑप्शन दिए, चार ऑप्शन में से आपको सही आंसर बताना, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, विद्युत बैटरी बनाने के लिए कितने सेलों की आवश्यकता होती है, तो आपके आंसर में आ जाएगा दो या दो से अधिक, यानी ए नंबर का ऑप्शन इसका सही है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, विद्युत बल्ब कब दीप्त होता है। यहाँ चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि विद्युत बल्ब कब दीप्त होता है। ए नंबर विद्युत धारा प्रवाहित होने पर, बी नंबर विद्युत धारा प्रभावित ना होने पर, सी नंबर विकल्प ए एवं बी सही और डी नंबर है आपका विकल्प बी एवं सी सही। इसका सही आंसर आ जाएगा ए नंबर विद्युत धारा प्रभावित होने पर, इसका ए नंबर का ऑप्शन सही है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर तीन, बैटरी उपयोग वाले उपकरणों के नाम हैं। A number torch, B number radio, C number TV remote और डी नंबर उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर आ जाएगा डी नंबर उपयुक्त सभी, क्योंकि बैटरी उपयोग वाले उपकरण टॉर्च भी है, रेडियो भी है और टीवी रिमोट भी है, तो इसलिए इसका उपयुक्त सभी आंसर सही है। इसका नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर चार, विद्युत चुंबक किसे कहते हैं। प्रश्न नंबर चार में क्या कह रहा है, विद्युत चुंबक किसे कहते हैं। तो आप उत्तर बता देंगे, चार ऑप्शन में से आपको सही उत्तर बताना है। ए नंबर विद्युत तार से लिपटी विद्युत धारा कुंडली को, बी नंबर लोहे की छड़ को, सी नंबर तांबे की छड़ को और डी नंबर स्टील के तार को। तो इसका सही आंसर आ जाएगा विद्युत चुंबक किसे कहते हैं, तो आपका उत्तर में आ जाएगा ए नंबर विद्युत तार से लिपटी विद्युत धारावाही कुंडली को क्या कहते हैं, विद्युत चुंबक कहते हैं। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर चार कंप्लीट हुआ। इसके बाद आपके अति लघु उत्तरीय प्रश्न आते हैं। प्रश्न नंबर एक, विद्युत धारा को विद्युत धारा को विद्युत धारा के दो प्रभावों के नाम लिखो। तो आप उत्तर बता देंगे विद्युत धारा के दो प्रभाव, नंबर एक तापी प्रभाव, नंबर दो चुंबकीय प्रभाव। इस प्रकार बच्चों आपका प्रश्न नंबर एक का उत्तर कंप्लीट होता है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर दो। प्रश्न नंबर दो क्या कह रहा है, विद्युत बैटरी का उपयोग कहाँ कहाँ किया जाता है। तो आप उत्तर बता देंगे विद्युत बैटरी का उपयोग torch, car, truck, motorcycle, TV, inverter आदि में किया जाता है। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर दो का उत्तर भी कंप्लीट हुआ। इसके बाद प्रश्न नंबर तीन, M C B M C B का उपयोग आजकल अधिक बढ़ गया है क्यों? तो उत्तर देखिए, जब किसी परिपथ में विद्युत धारा सुरक्षा सीमा से अधिक हो जाती है तो ये ऐसे स्विच होते हैं जो स्वतः ही ऑफ हो जाते हैं, इसलिए एमसीबी का उपयोग आजकल अधिक बढ़ गया है। इस प्रकार आपको प्रश्न नंबर तीन का उत्तर भी कंप्लीट हुआ। इसके बाद प्रश्न नंबर चार, हमें आईएसआई चिन्ह वाले विद्युत उपकरणों का उपयोग उपकरणों का ही उपयोग क्यों करना चाहिए? तो उत्तर देखिए, आईएसआई आईएसआई चिन्ह विद्युत उपकरणों की गुणवत्ता व प्रमाणीकरण बताता है। जो आई I I S I चिन्ह जो है वह विद्युत उपकरणों की गुणवत्ता व प्रमाणीकरण बताता है, अतः हमें इनका ही उपयोग करना चाहिए। इस प्रकार आपको प्रश्न नंबर चार का उत्तर कंप्लीट हुआ। इसके बाद प्रश्न नंबर पाँच दिया हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक चित्र बना हुआ है जिसमें बल्ब जलता हुआ दिख रहा है, जिसमें स्विच ऑन की स्थिति में है, ये सेल है और प्रकाश में बल्ब है। इसमें क्या दिया, उपरोक्त चित्र के विद्युत परिपथ में यदि विद्युत बल्ब का तंतु टूट जाए तो क्या बल्ब दीप्त होगा, कारण भी स्पष्ट करो। तो देखिए इसका उत्तर में हम क्या बताएंगे, विद्युत परिपथ में यदि बल्ब का तंतु टूट जाए तो बल्ब दीप्त नहीं होगा, क्योंकि तंतु टूट जाने के कारण विद्युत परिपथ पूर्ण नहीं होता है। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर पाँच का उत्तर कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर छः, लघु पथन या शॉर्ट सर्किट से क्या समझते हैं, लिखिए। तो उत्तर देखिए, विद्युत परिपथों में अत्यधिक विद्युत धारा प्रभावित होने के कारण विद्युत तारों में परस्पर सीधा संपर्क हो जाता है। ऐसा टूट फूट अथवा तारों के विद्युत रोधन हटने के कारण हो सकता है। इसे लघु पथन या शॉर्ट सर्किट कहते हैं। इस प्रकार बच्चों आपका ये प्रश्न नंबर छः का उत्तर कंप्लीट हुआ। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर सात। प्रश्न नंबर सात क्या है, विद्युत फ्यूज बनाने में किस धातु का तार उपयोग किया जाता है एवं क्यों। तो उत्तर देखिए, विद्युत फ्यूज बनाने के लिए विशेष पदार्थों के बने तारों का उपयोग किया जाता है। जब इन तारों में अधिक विद्युत धारा प्रभावित की जाती है तो ये पिघलकर टूट जाते हैं। इसलिए विद्युत फ्यूज बनाने में उत्तम किस्म या अच्छे तारों का उपयोग किया जाता है। प्रश्न नंबर सात का उत्तर कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर आठ, विद्युत धारा का तापीय प्रभाव किसे कहते हैं? ऐसे दो विद्युत संयंत्रों के नाम लिखो जिसमें विद्युत धारा के तापीय प्रभावों का उपयोग होता है। तो उत्तर देखिए, जब किसी तार में कोई विद्युत धारा प्रभावित होती है तो वह तप्त हो जाता है, इसे विद्युत धारा का तापीय प्रभाव कहते हैं। उपयोग विद्युत प्रेस और विद्युत हीटर के रूप में किया जाता है। आपका प्रश्न नंबर आठ का उत्तर कंप्लीट हुआ। इसके बाद प्रश्न नंबर नौ, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव को उदाहरण सहित परिभाषित कीजिए एवं चित्र भी बनाइए। उत्तर देखिए, उत्तर में क्या आएगा आपका प्रश्न नंबर नौ का उत्तर, जब किसी तार से जब किसी तार से विद्युत धारा प्रभावित होती है तो वह चुंबक की भांति व्यवहार करता है, इसे विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव कहते हैं। उदाहरण के लिए विद्युत घंटी। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर नौ का उत्तर कंप्लीट। नेक्स्ट अगला प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर दस। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक चित्र बना हुआ है, ये क नंबर, जब स्विच ऑन की स्थिति में है तो क्या कोई बल्ब दीप्त होगा? तो आप उत्तर बता देंगे। इस चित्र को देखने के बाद आपको ये दो प्रश्न दिए, इन दो प्रश्नों को उत्तर देना है। पहला क नंबर क्या कह रहा है, जब स्विच ऑफ स्विच ऑफ की स्थिति में हो तो क्या कोई बल्ब दीप्त होगा? उत्तर, जब स्विच ऑफ की स्थिति में है तो कोई भी बल्ब दीप्त नहीं होगा। और ख नंबर में क्या कह रहा है, जब स्विच ऑन की स्थिति में लाते हैं तो एबीसी बल्बों में दीप्त होने का क्रम क्या होगा? उत्तर देखिए, जब स्विच को ऑन की स्थिति में लाते हैं तो बल्बों के दीप्त होने का क्रम क्रमशः सी बी ए, सी से बी और बी से ए होगा। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर दस का उत्तर कंप्लीट हुआ। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर ग्यारह। प्रश्न नंबर ग्यारह क्या कह रहा है, साधारण विद्युत बल्ब के स्थान पर अब एलईडी बल्बों का उपयोग क्यों करना चाहिए? उत्तर देखिए, साधारण विद्युत बल्बों की तुलना में एलईडी बल्ब कम ऊर्जा खपत करते हैं और अधिक प्रकाश उत्पन्न करते हैं, इसलिए एलईडी बल्ब का उपयोग करना चाहिए। आपका प्रश्न नंबर ग्यारह का उत्तर कंप्लीट हुआ। इसके बाद प्रश्न नंबर बारह क्या है, उसका ए नंबर, विद्युत परिपथ में उपयोग होने वाले निम्न अवयवों को उनके प्रतीकों द्वारा प्रदर्शित करें। तो देखिए यहाँ पे जो विद्युत परिपथ में उपयोग होने वाले निम्न अवयव जो दिए हुए हैं आपको, जैसे विद्युत सेल, विद्युत बल्ब, स्विच ऑन की स्थिति, तो इन अवयवों को प्रतीकों द्वारा प्रदर्शित करना। तो यहाँ दिया देखिए क्रमांक दिया, विद्युत अवयव दिया और प्रतीक। विद्युत सेल ये क्या है, अवयव है और इसका प्रतीक इस प्रकार से बनेगा। विद्युत बल्ब का प्रतीक ये दिया हुआ है। स्विच ऑन की स्थिति में प्रतीक इस टाइप से रहेगा। उसके बाद स्विच ऑफ की स्थिति में आपका जो प्रतीक है किस प्रकार से बनेगा, इस प्रकार से। बैटरी का प्रतीक ये हो गया और संयोजी तार इस प्रकार से रहेगा। तो इस प्रकार से आपका जो प्रश्न नंबर कौन सा था, प्रश्न नंबर बारह का ए नंबर का प्रश्न का उत्तर कंप्लीट होता है। उसके बाद बी नंबर का प्रश्न क्या कह रहा है, उपयुक्त अवयवों का उपयोग करते हुए परिपथ आलेख बनाइए। एक पहला नंबर जब स्विच ऑन में हो और दूसरा नंबर जब स्विच ऑफ की स्थिति में हो, किस परिस्थिति में बल्ब दीप्त होगा, कारण भी लिखिए। तो देखिए स्विच ऑन की स्थिति में इस प्रकार से आप बताएंगे और स्विच ऑफ की स्थिति में इस प्रकार से आलेख बनाएंगे। जो परिपथ बन गया ये ऑन की स्थिति में और ये ऑफ की स्थिति में। और आपको क्या कहा है इसमें आगे, आगे कहा है स्विच ऑन की स्थिति में परिपथ पूर्ण होने के कारण बल्ब दीप्त होगा और स्विच ऑफ की स्थिति में परिपथ पूर्ण नहीं होने के कारण बल्ब दीप्त नहीं होता है। तो इस प्रकार से आपका प्रश्न नंबर बारह का बी नंबर का प्रश्न कंप्लीट होता है। इसके बाद प्रश्न नंबर तेरह देखिए, विद्युत चुंबक का उपयोग किसी कचरे के ढेर से चुंबकीय पदार्थों को पृथक करने में किस प्रकार किया जा सकता है, स्पष्ट कीजिए। तो उत्तर देखिए, विद्युत चुंबक का उपयोग कचरे के ढेर से से चुंबकीय पदार्थों को पृथक करने के लिए विद्युत चुंबक को क्रेन की सहायता से कचरे की ढेर पर घुमाया जाता है, जिससे चुंबकीय पदार्थ चुंबक से चिपक जाते हैं। इस प्रकार से आप प्रश्न नंबर तेरह का उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर चौदह। प्रश्न नंबर चौदह क्या कह रहा है, जब किसी तार से विद्युत को प्रभावित करने के लिए स्विच को ऑन किया जाता है तो तार के निकट रखी चुंबकीय सुई विक्षेपित हो जाती है, क्यों? तो उत्तर देखिए, किसी तार से विद्युत को प्रभावित करने के लिए स्विच को ऑन किया जाता है। किसी तार से विद्युत को प्रभावित करने के लिए क्या करते हैं हम, स्विच को ऑन किया जाता है तो तार के निकट रखी चुंबकीय सुई तार के आकर्षण व विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव के कारण तार के निकट रखी चुंबकीय सुई विक्षेपित हो जाती है। इस प्रकार आप प्रश्न नंबर चौदह का उत्तर कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर पंद्रह। प्रश्न नंबर पंद्रह क्या है, साधारण विद्युत बल्बों के स्थान पर एलईडी बल्ब का उपयोग ना करें तो इसके क्या प्रभाव होंगे, लिखिए। उत्तर देखिए, साधारण विद्युत बल्बों के स्थान पर एलईडी बल्ब का उपयोग ना करें तो निम्न प्रभाव होंगे। नंबर एक, अधिक ऊर्जा खपत होगी। नंबर दो, विद्युत बिल अधिक आएगा या विद्युत बिल अधिक आना। नंबर तीन, बार बार बल्ब फ्यूज होना। और नंबर चार, कम प्रकाश प्राप्त होना।
ये इसके क्या हो गए, प्रभाव हो गए किसके? यदि साधारण विद्युत बल्बों के स्थान पर एलईडी बल्ब का उपयोग ना करें तो क्या प्रभाव होंगे? तो ये प्रभाव आपको हमने बताया। इस प्रकार से आपका प्रश्न नंबर पंद्रह का उत्तर कंप्लीट होता है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर सोलह, विद्युत घंटी का परिपथ बनाते हुए उसकी कार्यविधि समझाइए। यह विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करती है, स्पष्ट रूप से लिखिए। तो इस प्रकार से आप विद्युत परिपथ की घंटी बता देंगे, ये हथौड़ा हो गया, ये तार हो गया, ये बैटरी हो गई और ये घंटी हो गई। तो ये क्या होगी, अब इसकी कार्यविधि क्या है, तो कार्यविधि बता देंगे। और इस परिपथ में जब विद्युत धारा प्रभावित होती है तो विद्युत चुंबकीय प्रभाव के कारण हथौड़ा घंटी से टकराता है और विद्युत घंटी बजने लगती है। इस प्रकार प्रश्न नंबर सोलह का उत्तर कंप्लीट करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट आपका यहाँ पे प्रोजेक्ट एक है। प्रोजेक्ट एक यहाँ पे स्टार्ट हो जाता है। उसका अ नंबर क्या कह रहा है, आप अपने दैनिक जीवन में कौन कौन से विद्युत उपकरणों का उपयोग करते हैं, निम्न तालिका में विद्युत उपकरणों के नाम लिखिए। तो यहाँ क्रमांक लिख दिए, ये एक से लेकर छः तक है और विद्युत उपकरणों के का नाम है, तो जैसे fridge, TV, washing machine, press, bulb, radio आदि। फिर अगला प्रश्न है, अपने घरों में बिजली की बचत के लिए आप क्या-क्या उपाय करोगे? देखिए, अपने घरों में बिजली की बचत के लिए आप क्या-क्या उपाय करोगे, उत्तर देखिए, बिजली की बचत के लिए हम क्या उपाय करेंगे। नंबर एक, एलईडी बल्ब का उपयोग करेंगे। दिन के समय बाहर जाते समय पंखे व बल्ब बंद रखेंगे, रखना। फिर ती-, तीसरा पॉइंट, ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोत जैसे सौर ऊर्जा का उपयोग करना। चौथा, आवश्यकता न होने पर पंखे व बल्ब बंद रखना। इस प्रकार से आपका जो प्रोजेक्ट एक के और ब नंबर के प्रश्नों के हल आपको कंप्लीट किए। इसके बाद प्रोजेक्ट दो है। प्रोजेक्ट दो में क्या कह रहा है, अपने घर के पास की किसी विद्युत उपकरणों की दुकान पर जाइए और निम्न बिजली से संबंधित सामग्री का उपयोग कार्य प्रणाली लिख कर समझाइए। जैसे एमसीबी, तो एमसीबी क्या है, एमसीबी विद्युत उपकरणों को खराब होने से बचाती है। एलईडी कम वाट्स में अधिक विद्युत ऊर्जा प्रदान करना व बिजली बिल बचाना। टेस्टर विद्युत सप्लाई चेक करने के काम आता है और स्विच विद्युत परिपथ बंद चालू करने के लिए। इस प्रकार बच्चों आपका ये प्रोजेक्ट दो भी कंप्लीट होता है। प्रोजेक्ट एक, प्रोजेक्ट दो और जो आपका अध्याय दस था उसके जो प्रश्नों के उत्तर आपको बताए, ये अच्छे लगे हों तो आप हमारे चैनल ideal dev classes को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एवं अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।